गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं प्रकाश ठाकुर आपका स्वागत करता हूं Intelligent Academy के इस ऑनलाइन वीडियो लेक्चर में। बच्चों अब हम लोग Current Affairs का नेक्स्ट टॉपिक मैं आपको करवा रहा हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज जो टॉपिक मैं कवर करूंगा वो है रिसेंटली अभी एक न्यूज़ आया है, यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन राइट काउंसिल, मानवाधिकार जिसको कहेंगे परिषद आप, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के मानवाधिकार परिषद ने एक मोशन, एक प्रस्ताव पास किया है और वो ट्वेंटी थर्ड मार्च को हुआ है। वो प्रस्ताव जो पास हुआ है इसमें ये बताया गया है कि श्रीलंका के अंदर जो है ह्यूमन राइट जो है का उल्लंघन हुआ है। श्रीलंका के अंदर ह्यूमन राइट का क्या हुआ है, उल्लंघन या मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ है, वॉयलेशन हुआ है। तो ये पूरा मामला क्या है, और इसमें ऐसा है कि जब श्रीलंका के अंदर ये प्रस्ताव, श्रीलंका के अगेंस्ट में ये जो प्रस्ताव लाया गया यूनाइटेड नेशंस में, तो वहाँ पे इंडिया एब्सेंट था, यानी कि इंडिया ना तो यूनाइटेड नेशन के साथ था ना ही इंडिया ने श्रीलंका का साथ दिया। तो ऐसा क्यों किया, ये बहुत बड़ा एक कॉन्सेप्ट है मेंस लेवल की कि इंडिया ने ना श्रीलंका का साथ दिया ना यूनाइटेड नेशन का। ऐसी इंडिया की कौन सी मजबूरी थी कि जब श्रीलंका के ऊपर ये आरोप लगा कि उसने मानवाधिकार का उल्लंघन किया, यानी कि जो है ना ह्यूमन राइट का वॉयलेशन करता है, तो इंडिया ने क्यों साथ नहीं दिया किसी का। तो उसके लिए बहुत बड़ी एक रीज़न है, इंडिया की अपनी एक प्रॉब्लम्स है। तो आ, अब मैं आगे इस वीडियो में सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा कि क्यों इंडिया ने ऐसा किया है। उससे पहले बच्चों हम थोड़ा सा मैप के थ्रू समझ लेते हैं कि ये देखिए वर्ल्ड मैप है। वर्ल्ड मैप में इंडिया रहा, इंडिया के जस्ट नीचे श्रीलंका है, छोटा सा श्रीलंका है। उसके बाद मैं इंडिया के सभी नेबर कंट्री भी दिखा देता हूँ आपको। देखिए नेपाल हो गया, ये पाकिस्तान हो गया, भूटान हो गया, बांग्लादेश हो गया। तो ये सारे हमारे पड़ोसी जो देश हैं उसकी बात कर रहे हैं। अब मैं श्रीलंका के टॉपिक पे आता हूँ। तो यूनाइटेड नेशन का क्लियरली ये कहना है कि श्रीलंका क्या करता है कि जब श्रीलंका में सिविल वॉर एंड हुआ 2009 में, 2009 में ओवरऑल सिविल वॉर का एंड हुआ, तो बहुत ज़्यादा कत्लेआम हुआ वहाँ पे। जो सिविल यानी कि जो आम नागरिक थे उनको मारा गया, बहुत बुरी तरह से प्रताड़ित किया गया, बच्चे महिलाओं के साथ बहुत तरह से अभद्र व्यवहार किया गया। तो ये सारा हुआ है, ये यूनाइटेड नेशन का कहना है। अब ये जो पूरा प्रोग्राम हुआ इसमें कौन से कौन से कंट्री ने कैसे कंट्रीब्यूट किया मैं पहले उसे बता दे रहा हूँ। फिर ये सिविल वॉर हुआ क्यों श्रीलंका में, इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा इस वीडियो के एंड में। उससे पहले ये जो अभी हुआ है प्रस्ताव पास, उसके कुछ फैक्ट्स को समझते हैं। तो देखो बच्चों, यूनाइटेड नेशन, ठीक है, यूनाइटेड नेशन का ये जो प्रोग्राम हुआ है, यानी कि ह्यूमन राइट वॉल्यूशन जो कहेंगे, या ह्यूमन राइट काउंसिल ने ये जो वॉल्यूशन का समझो कि मोशन लगाया है श्रीलंका के अगेंस्ट, सबसे पहले उसमें कितने मेंबर होते हैं हम समझते हैं। तो एट प्रेजेंट में यूनाइटेड नेशन का जो ह्यूमन राइट काउंसिल है उसमें 47 कंट्रीज़ हैं या 47 कंट्रीज़ मेंबर्स हैं उसके। अब उस 47 में से 22 कंट्रीज़ ने जो है श्रीलंका के अगेंस्ट में वोट किया। उन्होंने माना कि श्रीलंका में सच में कत्लेआम हुआ, आम लोगों को मारा गया जब गृह युद्ध हो रहा था, तब श्रीलंका के सरकार द्वारा ऐसा किया गया। जबकि 11 देशों ने ये चीज़ को नहीं माना, जिसमें चीन वगैरह जो है है उसने क्या बोला कि नहीं, श्रीलंका ने ऐसा कुछ भी नहीं किया बहुत बड़े लेवल पे, तो उसे नहीं माना। तो टोटल 47 कंट्रीज है, जिसमें 22 ने माना किया, 11 ने नहीं माना, अगेंस्ट में वोट किया। उसके बाद 14 कंट्रीज जिसमें इंडिया भी है, उन्होंने उस जो मोशन पास हुआ वहाँ पे एब्सेंट थे, वो थे ही नहीं, तो उनके कोई वोट काउंट नहीं हुए। ठीक है, अब ये क्वेश्चन ये बनता है कि भाई इंडिया क्यों नहीं था उसमें, तो उसके लिए बड़ी रीज़न है कि आज भी ये बहुत सारे इंडियन तमिल्स जो है श्रीलंका में रहते हैं। तो यदि इंडियन गवर्नमेंट श्रीलंका के अपोज में वोट करे तो क्या होगा कि वहाँ पे हो सकता है उनके साथ प्रॉब्लम हो, जो इंडियन तमिल वहाँ रहते हैं। और इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका ये कहना था कि भाई हमारे इंडियन तमिल्स को जो सारे अधिकार मिलने चाहिए श्रीलंका सरकार दे, और श्रीलंका गवर्नमेंट जो है वो अपना फ्री है, अब उनको कैसे जजमेंट करना है, कैसे काम करना है उसके लिए। तो ये मेन रीज़न था कि तमिल के साथ कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इंडियन गवर्नमेंट ने इसलिए वहाँ पे एब्सेंट होना ही सही समझा। तो ये एक फैक्ट हो गया, ये एक न्यूज़ था इसमें। अब ध्यान क्या रखना, 47 मेंबर्स होते हैं उसके, 22 ने ओके बोला हाँ ये गलत हुआ, और 11 ने बोला नहीं गलत हुआ, और जो 14 कंट्रीज इंडिया को इंक्लूड करके उन्होंने एब्सेंट थे। तो ये पूरा आज का ये जो न्यूज़ है वो। अब सवाल ये बनता है कि ये सारा चीज़ होने के बाद हम थोड़ा सा मैप के थ्रू समझेंगे कि ये श्रीलंका में जो है सिविल वॉर क्यों हुआ, श्रीलंका में सिविल वॉर या फिर गृह युद्ध हुआ क्यों था। तो चलिए मैं मैप से थोड़ा समझाता हूँ आपको। देखिए श्रीलंका की मैप है, श्रीलंका में सबसे ऐसा होने के पीछे एक पॉपुलेशन मेन मैटर है। हम यहाँ की पॉपुलेशन जैसे कौन से कौन से जो है ना रिलीजन के लोग श्रीलंका में रहते हैं, पहले उसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो श्रीलंका की जो टोटल पॉपुलेशन है उसका 74.9% जो श्रीलंका की पॉपुलेशन है वो सिन्हालीज का पॉपुलेशन है। अब इसके अलावा 11.2% जो है तमिल श्रीलंकन है, ठीक है, या श्रीलंकन तमिल लोगों की पॉपुलेशन है। फिर 4.2% इंडियन श्रीलंकन की पॉपुलेशन है। उसके बाद आपका 9.2% जो है आपका मूर करके है, यानी कि श्रीलंकन मूर का पॉपुलेशन है, और 0.5% पॉपुलेशन जो है ना अदर का है। तो ये पॉपुलेशन ब्रेकअप है, यानी कि पॉपुलेशन किसका कितना है। अब इसमें है क्या कि जो सिन्हालीज हैं श्रीलंका में, उन्होंने सारे रूल अपने फेवर में बनाए, उन्होंने तमिल लोगों को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया। इसी वजह से मेन रीज़न यही है जो श्रीलंका में करीब 25 साल से भी ज़्यादा सिविल वॉर चला, उसके पीछे था तमिल के साथ बहुत अत्याचार किया गया, तमिल को इग्नोर कर दिया गया। अब एक एक पॉइंट लेता हूँ फैक्ट टू फैक्ट कि क्यों और कब कब कौन सी घटना हुई जिस वजह से ये सिविल वॉर शुरुआत हो गया जो है श्रीलंका में। ये कभी मेंस लेवल में क्वेश्चन आ सकता है, तो आपको ये ध्यान रखना है, इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर चीज़ें हो सकता है। तो सबसे पहले देखो, श्रीलंका की आज़ादी जो है 1948 में, 1948 में हुआ था, ब्रिटेन मतलब ब्रिटिश से आज़ाद हुए वो, और उसी साल में एक लॉ पास हुआ, सिटीजनशिप बिल करके पास हुआ श्रीलंका में, यानी कि श्रीलंका में एक सिटीजनशिप बिल पास हुआ और उस बिल को इस तरह से डिज़ाइन किया गया कि वहाँ पर रहने वाले जो इंडियन तमिल थे, ठीक है, उन्हें बिल्कुल उससे मतलब ऐसा रूल ड्राफ्ट किया कि इंडियन तमिल अपने आप को श्रीलंकन प्रूफ नहीं कर सकते, जिस वजह से उस टाइम पे साढ़े सात लाख जैसे तमिल रहते थे श्रीलंका में, में से करीब ओवरऑल साढ़े तीन लाख तमिल जो है ना, थ्री पॉइंट फाइव लाख तमिल्स जो है वो इंडिया वापस आ गए। तो ये एक पहला टर्निंग पॉइंट था जहाँ पे तमिलों के साथ एक तरह से समझो कि सही व्यवहार नहीं हुआ, उन्हें लगा कि उनके साथ गलत किया गया, तो वो ऑब्वियसली है पहला टर्निंग पॉइंट। उसके बाद जो है बच्चों सिन्हाली लैंग्वेज के ऊपर एक बिल पास किया गया जिसमें ये कहा गया कि पूरे श्रीलंका में अब सिन्हाली लैंग्वेज ही चलेगा, यानी कि तमिल लैंग्वेज को इग्नोर कर दिया गया। तमिल चाहते थे कि तमिल और सिन्हाली दोनों चले जिससे सभी लोग खुश रहेंगे, लेकिन उन्होंने ये रूल बनाया कि वहाँ का जो मेन लैंग्वेज होगा, प्राइमरी लैंग्वेज, वो होगा सिन्हालीज, और कोई लैंग्वेज उन्होंने ऑप्शन ही नहीं दिया। तो जिस वजह से क्या हुआ, तमिल लोगों को बहुत प्रॉब्लम हुई। जो लोग तमिल में लिखे पढ़े सब जानते थे, और उस टाइम क्या होता था कि जो श्रीलंका की सिविल सर्विस एग्ज़ाम्स होती थी उसे सिन्हाली लैंग्वेज में कर दिया, जिससे तमिल जो नेटिव्स थे उन्हें बिल्कुल वो एग्ज़ाम देने में बना ही नहीं, वो लोगों में बहुत आक्रोश था इसको लेके। ये दूसरा टर्निंग पॉइंट था जब तमिलों के साथ समझो कि आ, सही व्यवहार नहीं किया गया। अब जब लैंग्वेज बदल दिया तो उनको कुछ आता नहीं था। इसके बाद अगेन थोड़े टाइम के बाद ये कह दिया कि जो लोग ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में थे वहाँ पे तमिल थे, जिन्हें सिन्हाली प्रॉपरली नहीं आता था, उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया। बोला कि नहीं, जो लोग सही से सिन्हाली नहीं बोल सकते वो गवर्नमेंट जॉब नहीं कर सकते। ये तीसरा टर्निंग पॉइंट था। ये एक बहुत बड़ा मेजर इशू हुआ, तो बहुत लोगों को जॉब से निकाला, तो आक्रोश था उनके बीच में। उसके बाद एक और पॉइंट आया, कुछ टाइम के बाद ऐसा कहा गया जो कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ थे वहाँ पे, उसमें जो सिन्हाली लैंग्वेज वाले लोगों को स्पेसिफिक जो है आरक्षण या जिसको रिजर्वेशन दे दिया गया, जिससे जो तमिल थे, यानी कि तमिल में कौन कौन, इंडियन तमिल हो गए, श्रीलंकन तमिल हो गए, और एक था श्रीलंकन मूर, तो इन सभी को एडमिशन लेने में, क्योंकि इन सभी को यानी कि सिन्हाली जो थे ऑलरेडी नाइन परसेंट लोग, उन्हें तो सिन्हाली आता था। उसके अलावा जो 24 परसेंट अप्रॉक्स थे उन्हें सिन्हाली नहीं आता था और उनके साथ इतना सारा अत्याचार हुआ। तो बोला कि भाई जिन्हें सिन्हाली नहीं आता है उन्हें एडमिशन भी नहीं मिलता वहाँ पे यूनिवर्सिटी में प्रॉपरली, क्योंकि सारा रिजर्वेशन दे दिया सिन्हालियोज को। तो इस वजह से एक और बड़ा प्रॉब्लम हुआ। उसके कुछ टाइम के बाद जो अगला स्टेप हुआ टर्निंग पॉइंट ये सिविल वॉर होने में, अगला स्टेप ये था कि भाई जो तमिल लोग थे, जो तमिल बैकग्राउंड के थे, वो तमिल जानते थे, तो उन्हें पढ़ने लिखने या किसी चीज़ मूवी देखना हो कोई चीज़, तो जो मीडिया वगैरह वो दूसरे देशों से इम्पोर्ट करते थे, जैसे इंडिया से, जहाँ से तमिल लोग हो। तो उसके बाद ना श्रीलंका की गवर्नमेंट ने बैन लगा दी उस पर कि भाई आप किसी और कंट्री से या कहीं से भी तमिल से रिलेटेड चीज़ें नहीं मंगा सकते, उस पर भी बैन लगा दिया, यानी कि तमिल मीडिया पे बैन लगा दिया वहाँ पे। ये एक अगला टर्निंग पॉइंट हो गया वहाँ। उसके बाद में थोड़े टाइम के बाद क्या रहा कि भाई उन्होंने अपने जो कंट्री है श्रीलंका उसको बुद्धिस्ट कंट्री कह दिया कि पहला बुद्धा रिलीजन है, सबसे मेन रिलीजन क्या है, बुद्धा। वहाँ भी तमिलों को इग्नोर कर दिया गया। तो ये सारे मेन टर्निंग पॉइंट्स थे। इसके बाद में ये प्रॉब्लम होने के बाद वहाँ पे आपस में लड़ाई शुरू हो गए और वहाँ पे शुरुआत हुई एल टी टी ई की। क्या शुरुआत हुआ? एल टी टी, जिसके बारे में आप बहुत न्यूज़ में सुने होंगे। हालांकि आगे जाके एल टी टी ई को एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दिया, बोल दिया गया, प्रूफ हो गया। लेकिन शुरुआती में एल टी टी कैसे शुरू हुआ था? इन्हीं अत्याचारों के अगेंस्ट, यानी कि सरकार के खिलाफ एल टी टी, यानी कि क्या हुआ, एल टी टी का फुल फॉर्म समझते हैं। देखिए, लिबरेशन, ठीक है, tiger of Tamil Eelam, liberation tiger of Tamil Eelam, ये एल टी टी का फुल फॉर्म है। हो सकता है एग्जाम में पूछ ले तो। तो एल टी टी जो था ये शुरुआत इन्होंने अपना ऑर्गेनाइजेशन शुरू की और मतलब सारे जो ये कौन थे एल टी टी वाले, मोस्ट ऑफली श्रीलंकन तमिल जो थे वो थे, और उसमें मैं भी समझो इंडियन तमिल हो गए, या फिर उसके बाद उसमें ये ऐसा था कॉन्सेप्ट की जो मूल पॉपुलेशन था उसके कुछ लोग होंगे, तो ये सब मिलके एल टी टी बनाए। और ये सब क्यों हुआ? क्योंकि गवर्नमेंट की ऐसी पॉलिसीज़ थी वहाँ पे जिस वजह से लोगों के साथ प्रॉब्लम हुआ और वो गवर्नमेंट के खिलाफ खड़े हो गए। और ये सिविल वॉर 25 साल से भी ज़्यादा चला और एट द एंड जब ये सिविल वॉर का एंड हुआ 2009 यानी 2009 में, तो 50,000 से ज़्यादा जो है एल टी टी के लोगों को पकड़ा गया एक ही जगह पे और वहाँ उनके साथ बहुत ज़्यादा बर्बरता हुई। और एक तरह से जो कहा गया, या तमिल एल टी टी के लोगों ने भी कई बार, एल टी टी ने भी बहुत बार ऐसा किया कि आम जनता, आम लोगों के साथ अन्याय किया और क्रूर व्यवहार किया, जिसके वजह से ह्यूमन राइट का जो है उल्लंघन, मानवाधिकार का उल्लंघन हुआ या ह्यूमन राइट का वॉल्यूशन हुआ, ऐसा माना जाता है। और इसीलिए ये जो मोशन था, प्रस्ताव है, ये यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन राइट काउंसिल में पास हुआ और श्रीलंकन गवर्नमेंट को इसके लिए मतलब समझो एक तरह से पेनल्टी या उनको एक तरह से जो हो सकता है उनकी सज़ा, वो भी हुआ। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था, ये पूरा न्यूज़ था।